इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बरसाई गोलियां। पता चला है कि पुश्पा गंबे रूप से जखमी हुआ है। शेशाचलम के जंगलों में पुश्पा को धूरने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनेट डिपलॉय की है। भागरा पेट की पहाड़ियों पर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये। खून से लत्पत शोर्ट पर मिले आठ गोलियों के निशाद। पुलिस के हाथों मुश्पा की हत्या की अफ़वाओं की वज़चे आप देख सकते हैं। चित्तुरों तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू हैं। इस वक्तन अदामया सकल पर मौझूद है। और आप अब इस स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि किस तरह पुश्पा की समझ सक्थ हजारों की दादार पुश्पा कर आ रहे हैं। आठ गोलिया लगी है। किसी भी इनसान का बच पाना नामुम्किन है। पुश्पा को मारने की एकसाज इसकी। सब पस यही देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह कामाता था। पंटुमलम है कि का पुश्पन उन पैसों का क्या किया। मेरी बेटी का हार्ड ओप्रिशन हुआ। उसका पैसा पुश्पा नहीं दिया। वगहताई, अब यह ठीक है। बेटी के शादी पुश्पा नहीं कर आए। पंटाए, पुश्पा नहीं हमारे लिए घर बन पाए। कई इलागों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है। कुछ लोगों का मानना है कि पुश्पा अब जिन्दा नहीं है। अफवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है। पुश्पा की बॉडी छुपा कर क्या पुलिस हमें गुम्रा कर रही है। आखिर पुश्पा है कहां। कान है रे, ठीक से दिखाई नहीं दे रहा। अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले, तो समझो शेर आया है। लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले, तो समझो पुश्पा आया है। पुश्पा का कुछ रही हुआ। पुश्पा से दाना। अबूल पुश्पा का पुश्पा का अबूल अबूल पुश्पा अबूल झाल झाल